आगे बढ़ेंगे खबरों में अमरित उध्यान किया गया मुगल गार्डन का नाम अब बदला गया है राश्रुपती भवन के गार्डन का नाम बदला गया है अमरित उध्यान में बनाए गये हैं सेल्फी पॉइंट्स इस बार अमरित उद्यान 12 बजे से 9 बजे तक खुलेगा ओनलाइन बुकिंग के ज़रिये लोग अमरित उद्यान जा सकेंगे पहली बार वाक-इन विजिजर्स को भी गार्डन में घूमने दिया जाएगा और सबसे ज्यादा समय के लिए खुलेगा 31 जनवरी से 26 मार्च तक आपने सुना होगा अमोगल गार्डन है जो खुला करता था और लोग घूमने जाते थे खास तोर से फरवरी महीने में अब कुछ तब्रीलिया हुई है इस बार मुझो समय है एक सीमित समय के लिए होता था तो उसे बढ़ा दिया गया है आपको दुनिया जहान के खुबसूरत एक से बढ़कर एक फूल देखने को मिलेंगे यदि आप नहीं गए हैं तो आप जरूर जाएएगा अपने आप एक्स्प्लोर कीजिए जादा से जादा इस साल मौनसोन सीजन में भी ये खुलेगा बारा किस्म के चूलिप सेखने को मिलेंगे जगा जगा क्यूर कोड लगे होंगे जिन्हें स्कैन करके आपको फूलों के बारे में दिल्चस्प जानकारी मिलेंगी जो बड़ी खबर है वो ये कि मुगल गार्डन का नाम अब अ मुगल गार्डन के नाम से जिसे जानते थे जो देश तुनिया में विख्यात है उसका नाम बदला गया है अमरत उध्यान किया गया है और बारा बज़े से नौ बज़े तक ये खुलेगा तो आप प्लाइन कर सकते हैं न सिर्फ टाइमिंग बढ़ाई गई है बलकि दिन भ खुलेगा जानकारी आपको दे दे बारा बज़े से नौ बज़े तक खुलेगा आप ऑनलाइन बुकिंग के जरीए भी यहां आ सकते हैं पहली बार वॉक इन विजिटर्स को गार्डन में घूमने दिया जाएगा इस बार जो है दो महिने के लिए ये खुलने वाला है 31 जन इसमें अलग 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 के लिए एक दिन निश्यत किया गया है हुए है आदिते नाम बदला क्या और क्या क्या बदलाव हुए है जी बिलकुल देखें कहीं न कहीं है कि बड़ी खबर है भारत के लिए और उन लोगों के लिए जो बहुत समय से ये सुन रहते हैं कि शायद और पिछले दो महिएं से ये बहुत अच्छा में था कि मुगल अमरेत उद्दान के नाम से जाना जाएगा इसके अलावा इस वार जो खाटी अस है इसवार ओनलाइन बुकिंग के अलावा वहां पर पर और प्रजाथियां एजो उस गार्डन की सुबाबराती है उनको लेकर वहां पर एक युवार फोल लगा होगा हर जाटी के बाहर औ आप उस प्लान्ट के बारे में आप उस अलावा वहां पे एक ईल्फी पॉइंट भी पनाए ग्याए बजाए वहां पे यादगार दो अप्सिर सकें तरीनीन सरेकरकार का प्रयाहिए बीं है और ती पवस्त लोगों के मन वे और लोगों को आसानी से अमरत उख्टान उनके मन में बज जाए उसको लेकर वहाँ पर बहुत सारी शुखरायें हैं बहुत सारी तैयारियां की गई हैं, बहुत सारी फ्लेक्स और रोलिंग लगे हैं, जहाँ पर आप तस्मिरे के चुछा सब्सक्राइब बिल्कुल लाहर, एक और जानकारी दीजिएगा, दिल्ली वालों ने तो खास तोर से यहां पर विजिट किया भी है, ऑनलाइन आम जनता के लिहां से. पहली बार अंबर सुझान इसमें लंगे समय के लिए खुलेगा, सुबह दुबह बारा बज़े से लेके और आप नौ बज़े सा खुलने का समय है, इसके अलावा किवार वहां पर उन्हों ने रखे हैं, ताची जानकारी आपको विश्रस हो सके उन फूलों के लिए, और आसानी से वहां जा सकेंगे और करी ने पर इस तरीके से इसमार वहां पर डेकुरिशन की जाई है, सेल्पी पॉइंट बनाए जाए हैं, वो लोगों के लिए आतकर सके लिए हैं। पिछले दिनों भी आपने सुना होगा औरिंग जिब रोड का नाम बदल कर, एपी जे अब्दुल कलाम रोड कर दिया गया था। प्रतिक्रियां आएंगे, लोगों की मिली जूली आती भी हैं हमेशा इस बदलाव को लेकर, लेकिन बदलाव जो आदिते सकरात्मक हैं, हम महोचसब बना रहे हैं, तो क्यों नहीं, जो कुछ हार्श मेमोरीज होती हैं, जो हैं भी हमारे साथ जूड़ी हुई, वो दूर होते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं।